आज मैं आपको जिरो नमबर की चोली क्रिश्णा जी की चोली कैसे बनाया है वो सिखाऊंगी हमें लूप जब बनाना है हम इस प्रकार भी लूप बना सकते एक बार ठीक है इस प्रकार भी लूप बना सकते हैं फिर अभी मैं चेंड बनाऊंगी वन तू त्री फॉर फाइव मैं फास्ट ले रही हूं सिक्स सेवन एट नाइन और ये टेंड ये टेंड चेंड मैंने बना लिया है फिर अभी मैं इनको त्री चेंड एक्स्रा लेनी है वन तू और ये हो गया थ्री अब मैं एक दो चेंड जो है वो स्किप कर लूँगी और थर्ड चेंड में डबल क्रोशी ले लूँगी ये हैं डबल क्रोशे फिर से नेक्स चेंड में इसको उपर घेचां ये तीन होगे तीन का दो और दो का एक डबल क्रोशा करने के लिए एक बल लेना है नेक्स चेंड में डालकर ये उलन को उपर खीच के तीन का दो और दो का एक ऐसे में ये हर एक चेंड में डबल क्रोशे कर लूँगी क्रोशे जब बनाते हैं हम तब हाथ जो है वो थोड़ा सा सेल रखना पड़ता है जितना हाथ सेल रखेंगे उतना वो वर्क तोड़ा अच्छा होगा पड़के लिए प्रकूशे कर दो पड़ेंगे वह जाजार बाल हैं आप पर दो और आपक्रदी आपका दो में दो जो एक चेन में डबल क्रोशे हम यह डबल क्रोशे कर लेंगे अभी मेरे डबल क्रोशे बनके रेडी है अभी हम काउंट करेंगे कितना हुआ तो 12 डबल क्रोशे होगे 12 डबल क्रोशे मेरे रेडी होगे मैं इसको टर्न कर लूँगी दो चेन बनाके वन इसको मैं इसको मैं इसे टर्न कर लिया अभी में इस पे डबल क्रोशे नहीं लूँगी अभी मैं इस पे हाफ डबल क्रोशे बढ़ाओंगी क्योंकि मेरे को ये जीरो नंबर की काना जी की चोली बनानी है थोड़ी इसकी जो लेंथ है मुझे ज्यादा बढ़ानी नहीं है छोटी रखनी है यहाँ पे अभी हाफ डबल क्रोशे बनाने है ठीक है तो मैं यहाँ इस इस चेंड में ही हाफ डबल क्रोशे लूँगी हाफ डबल क्रोशे लेने के लिए तीन होगे यहाँ पर यह बल लूँगी और तीन का एक कर दूँगी कि तीन का एक हमें हर एक चेंड में डबल क्रोशे बनाने है दो बार लेकिन लाज्ट चेंड में हम एक ही बार बनाते हैं यहाँ पर सिप एक बार हम हाफ डबल क्रोशे एक बार बनाएंगी तो वह हाफ डबल क्रोशे हम यहाँ पर बीच में अड़्जिस कर लेंगी देके बीच में एक हाफ डबल क्रोशे एक्स्ट्रा बनाके वहाँ पर अड़्जिस कर लेंगी यहाँ पर एक हाफ डबल क्रोशे एक्स्ट्रा बना लूँगी यहाँ पर भी वन चूर थ्री हाफ डबल क्रोशे होके अभी हर रे चैन में सिंगल हाफ डबल हाफ दो बार हाफ डबल क्रोशे तीन का एक बल लेके तीन का एक कर देना यह अभी यह अभी लास्ट चैन में पर लास्ट चैन में लास्ट चैन में दो बार और यह लास्ट चैन में हम एक बार हाफ डबल क्रोशे बना लेंगे ठीक है यह होगे अभी में दो चैन बना के यहाँ पर टर्न कर लूंगे अभी मुझे यहां पर बढ़ाना नहीं है इसलिए मैं एक चैन छोड़के नेक चैन में हाप डबल क्रोशे ले लूँगी यहां पर वन तू थ्री कि और फॉर फोर यहां अनुआ पर डबल क्रोशे कें हार एक चेंड में एक-एक हाब डबल क्रोशे बना लूगी ठीक है यहां पर उन तू थे और फोर फोर हाब डबल क्रोशे होने के बाद मैं आभी फोर चेंड स्किप कर लूगी वन तू त्री और फोर ठीक है 3 4 5 6 7 3 8 होगे अभी मुझे 4 चेंज स्किप करना है 1, 2 और ये 3 ये 4 ये होगे हाफ डबल क्रोशे हाफ पे 1 2 3 और ये लास्ट में 4 बार यहाँ पे हमने कैसे लिया है ये फर्स चेंज के उपर हमने डबल क्रोशे बना लिये थे फिर यहाँ पे नेक चेंज में हमने दो बार हर रेक चेंज में दो बार हाफ डबल क्रोशे बनाये हैं सिर्फ लास्ट में जब हम यहाँ पे एकी बार हाफ डबल क्रोशे बना दना था इसलिए हमने बीच में एक तीन बार हाफ डबल क्रोशे बना लिया था ठीक है यहाँ पे यह हो गेते हमारे 12 12 12 डबल क्रोशे यहाँ पे हमारे 24 हो गेते 24 हाफ डबल क्रोशे फिर हमने यहाँ पे फोर फोर फॉर यहां पर चेन शिए में किया सेस्टेट लाइम, झाल में 25 प्रम सॉम प्वधी काहिता है कि त्प्रमृ average हां स्किप में 4 mart जाइन चेन शिर्ड गेन हैं इसमानीस आफच कर में छीन केसे स्किपրेंए इसके बाद फिर से सेम फोर यहां पे हमने फोर हाप डबल क्रोशे बना लिए इसके बाद हम यहां पे इसके उपर एक लाइन फिर से एक लाइन हमें चड़ानी है इसके लिए मैं फिर से दो चेन बनाऊंगी वर को टर्न करूंगी और हर रेक चेन में एक बार हाप डबल क्रोशे बना लिए ठीक है यह मैंने रेक चेन में हाप डबल क्रोशे बना रहे हूं अगर आपको इसकी लेंद इससे भी ज्यादा चाहिए तो आप दूब्ल क्रोशे में ऐज की तो यहां से यहां से यहां तक इसकी यह डबल क्रोशे है और यह बार double crochet लिया है और वन 2 और 3 टाइम मैंने हाफ double crochet का यूँज किया है यहां है कि आपको लेंड किस तरह चाहिए आपको बड़ी चाहिए च्छोटी चाहिए अगर च्छोटी चाहिए तो आप ऐसे कर सकते और अगर बड़ी चाहिए हो तो आप डबल क्रोशे दो बार भी ले सकते हो ठीक है ये अभी मेरा आप डबल क्रोशे हो गया है ठीक है ये अभी ये से ये छोली का सिर्फ ये चोली ऐसे बनके रेडी है अभी मुझे ये वर्क को यहां पर यहां को यहां पर चोली को स्टीच कर लेना है ये मैं चोली यहां पर जोड रही हूँ अभी तो मुझे यहां पर स्लिप स्टीच यूज करनी है यहां पर इस तरह से मैं ये जोली स्टीच करण स्लिप स्टीच में बना दूँ ये यहां पर इंड वाली स्टीच बना लिए ठीक है इसको टाइट कर दीजे हैं यहाँ पर अभी यह वर्क एंड हो गया है यहाँ पर हम कैजी से इसको काट सकते हैं यह चोली कानाजी की जीरो नंबर की चोली अभी रेडी हो चुकी है मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजे धन्यवाद